Hello friends, welcome to Well Academy. My name is Lamia Naseem और आज का जो हमारा टॉपिक होगा जिसमें हम लोग निकालेंगे height of capillary rise and capillary fall. अगर आप मेरी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना एकदम मत भूलिएगा ताकि आपको डेली नोटिफिकेशंस मिलती रहें और मेरी एक भी वीडियो आपसे मिस ना हो। चलिए डिस्कस करते हैं Capillary Rise और फॉल जितना भी होगा उसकी कितनी हाइट होगी। तो हम लोग एक जनरल एग्जाम्पल ले लेते हैं राइज का। ओके, तो मैंने यहाँ पे क्या करा, एक फ्लूइड को कंसिडर कर लिया। सपोज कर लीजिए मैंने वाटर कंसिडर करा है। ओके, एक बीकर में मैंने वाटर कंसिडर कर लिया, फिर इसमें क्या करा, एक कैपिलरी ट्यूब को इंसर्ट करा दिया इस तरीके से। अब मैंने राइस का एग्जाम्पल लिया है, तो जब आप ये कैपिलरी ट्यूब इस तरीके से बीकर में इंसर्ट कराओगे तो वाटर क्या होगा, इस कैपिलरी पे राइज कर जाएगा और इस तरीके से वो दिखने लगेगा। तो लेट कर लीजिए जो हाइट वो राइज करा है वो एच है और यही हाइट हमें फाइंड करनी रहती है कि कितनी हाइट तक वो राइज करा। अच्छा, मैं सिर्फ एक ही आपको ये डेरिवेशन कराऊंगी राइज के लिए, because rise आपने देख लिया, ओके, राइज के लिए आपने हाइट देख ली जो कि पॉजिटिव आएगी। अगर आपको फॉल के लिए चाहिए तो फिर यही वैल्यू क्या हो जाएगी, निगेटिव हो जाएगी। तो एक डेरिवेशन से दोनों काम हो जाएंगे, चाहे राइज हो चाहे फॉल हो। अब देखिए अगर इस कैपिलरी को थोड़ा जूम करके बनाए तो वो किस तरीके से दिखेगी, it's just like this. Okay, इसके अंदर हमने क्या करा, ये वाटर कंसिडर करा है और इसकी जो हाइट है वो कितनी कंसिडर करी है, एच। अभी कैलकुलेशन करने जा रहे हैं, इस वजह से मैंने वो चीज़ आपको जूम करके दिखाई है। ये एंगल कितना बनाएगी, कैसे हम लोग एंगल निकालते हैं, एंगल हम लोग टेंजेंट डालते हैं फिर वर्टिकल से एंगल देखते हैं। ये थीटा होगा तो यहाँ पर आप क्या करो, इस तरीके से देखो। ओके, तो ये वर्टिकल से कितना एंगल बनाएगा, ये वर्टिकल से एंगल बनाएगा थीटा। और यहाँ पर क्या आने वाला है, सरफेस टेंशन, तो sigma into pi into D. ये हो गया surface tension force, where sigma is the surface tension and pi d is the length. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी क्या होगा, sigma into pi into D. अब इसके कंपोनेंट्स हो जाएंगे, एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा, एक वर्टिकल कंपोनेंट होगा। जो वर्टिकल कंपोनेंट होने वाला है वो होगा कॉस में, क्योंकि इसका वर्टिकल कंपोनेंट अपवर्ड डायरेक्शन में ब्रेक होगा तो कॉस में ब्रेक होगा, हॉरिजॉन्टल जो कंपोनेंट होगा वो साइन में होगा। तो हमें क्या करना है, इसका खुद का जो वेट है वो हम लेट कर लेते हैं डब्ल्यू। वेट हमने कंसिडर कर लिया डब्ल्यू। अल्टीमेटली हम इक्विलिब्रियम कंडीशन लगा के एच हाइट निकालने वाले हैं। तो इसमें कुछ वाटर फिल है तो उसका डब्ल्यू वेट मान लिया, वेट को क्या लिख सकते हैं, एम इंटू जी। अब डेंसिटी कितनी होती है, मास बाई वॉल्यूम। तो यहाँ पर मास की जगह डेंसिटी इंटू वॉल्यूम रख देते हैं, तो आपको डब्ल्यू मिलेगा density into volume into G. तो डेंसिटी ऐसे ही रखा, वॉल्यूम को क्या लिख सकते हैं, एरिया, ये जो एरिया होगा ओके इंटू हाइट, तो एरिया इंटू हाइट हमारा क्या हो जाएगा, वॉल्यूम हो जाएगा। तो ये हमारे पास डब्ल्यू आ गया। तो अगर आप यहाँ पर इक्विलिब्रियम की कंडीशन लगाओगी, देखने देखिएगा Equilibrium condition. Okay, equilibrium condition क्या होगी, हम निकाल रहे हैं summation of forces in Y direction is equal to zero. तो डब्ल्यू एम जी नीचे लग रहा है। ओके, तो आप क्या करोगे, वेट को इक्वल करा दोगे किसके, sigma into pi D into इसका एक वर्टिकल कंपोनेंट होगा जो कि कॉस में ब्रेक होगा, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट साइन में ब्रेक होगा। तो डब्ल्यू आपने क्या निकाला, डब्ल्यू आपने निकाला डेंसिटी इंटू एरिया कितना हो जाएगा, pi by four D square. Okay, यहां से वैल्यू पुट कर रहे हैं हमने, ए की वैल्यू ऑलरेडी रख दी, बचा एच बचा G is equal to sigma into pi D into cos theta. बहुत सिंपल कैलकुलेशन है, सिर्फ इक्विलिब्रियम कंडीशन है। पाई से पाई कैंसिल, एक डी से एक डी कैंसिल हो गया। आपको अल्टीमेटली क्या चाहिए, आपको ये एच चाहिए, तो ये एच की वैल्यू आपको मिल जाएगी four sigma cos theta upon बचा रो बचा जी और यहां से बचा एक डी। तो आपके पास ये फॉर्मूला आ गया हाइट ऑफ Capillary Rise और फॉल। चाहे राइज निकालना हो चाहे फॉल निकालना हो, आपको यही फॉर्मूला पुट करना है। ओके, अब अगर फॉल होगा तो एच ऑटोमेटिक निगेटिव आ जाएगा और राइज होगा तो एच ऑटोमेटिक पॉजिटिव आ जाएगा, जिससे आप समझ सकते हो राइज हुआ है या फॉल हुआ है। अब मैं अगर बात करूं आपसे एच किन किन चीजों पे डिपेंड कर रहा है, तो यहां पर हम लिखेंगे H is depend upon, H हमारा डिपेंड कर रहा है, सबसे पहले तो मुझे दिख रहा है सिग्मा, तो सरफेस टेंशन पे डिपेंड कर रहा है। Okay, H is depend upon surface tension पे डिपेंड कर रहा है। रोजी क्या होता है, rho g is the specific weight. Okay, ये ऑलरेडी हम लोग प्रीवियस वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं तो जल्दी से जाके सारी वीडियोस कवर कर लीजिए। बहुत छोटी छोटी वीडियोस मैंने बनाई है ताकि आप आसानी से चीज़ों को कवर कर सको। तो यहाँ पर मैं, सॉरी, यहाँ पर मैं लिखूंगी स्पेसिफिक वेट, जिसको हम लोग किससे रिप्रेजेंट करते हैं, गामा से। Gamma is equal to rho into g होता है, तो इस पे डिपेंड कर रहा है। ओके, या आप अलग अलग भी लिख सकते हो, डेंसिटी पे डिपेंड कर रहा है और ग्रेविटी पे डिपेंड कर रहा है, और रोजी बन जाता है स्पेसिफिक वेट, तो स्पेसिफिक वेट पे डिपेंड कर रहा है। इनवर्सली प्रोपोर्शनल है इसके, डायामीटर पे डिपेंड कर रहा है। ये डायामीटर है किसका, ये डायामीटर है कैपिलरी ट्यूब का। Okay, diameter of capillary tube, diameter of capillary tube. अब ये थीटा बचा, इस थीटा को क्या बोलते हैं, इस थीटा को बोलते हैं हम लोग angle of, angle of contact. तो इन सारी चीजों पे डिपेंड करता है, जिसको हम लोग थीटा से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो ये मैंने इसलिए लिखवाया ताकि आपसे जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आते हैं थ्योरेटिकल, वो क्वेश्चन आसानी से हो जाएंगे। एक नंबर में कई बार ये पूछ लेता है, तो ये आपको पता होना चाहिए। अब मैं कुछ चीजें आपको और ऐड कराती हूँ, इसी के नीचे ऐड करिएगा। इफ ऐसे ना लिखिए, फॉर प्योर वाटर, अगर हमने जो ये वाटर ली, ये जो हमने फ्लूइड लिया है, ये फ्लूइड हमने ले लिया है प्योर वाटर, तो प्योर वाटर की कंडीशन में प्योर वाटर की कंडीशन में जो थीटा होता है वो होता है जीरो डिग्री। ओके, तो अगर आपने प्योर वाटर लिया है तो मैक्सिमम राइज आपको मिलने वाला है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ से अगर आप एच मैक्स निकालोगे, क्योंकि देखिए कॉस की जो सबसे मैक्सिमम वैल्यू होती है वो वन होती है, और वो वन वैल्यू कहाँ मिलती है, जीरो डिग्री पे मिलती है। तो प्योर वाटर के लिए थीटा आपका क्या होता है, जीरो डिग्री होता है। तो प्योर वाटर के लिए आपको मैक्सिमम राइज मिलता है जिसकी वैल्यू होती है four sigma upon rho into G into D, क्योंकि कॉस जीरो तो वन हो जाएगा। ओके, अब सेकंड अगर मैं आपसे बात करूं, नॉर्मल वाटर की बात करूं अगर मैं आपसे, फॉर नॉर्मल वाटर, अगर नॉर्मल वाटर है हमारा तो थीटा हमारा होता है 22 डिग्री। यहाँ पर 22 डिग्री है, 90 डिग्री से कम है एंगल, तो हमारा एच पॉजिटिव मिलेगा। एच पॉजिटिव का मतलब है राइज होगा, तो 22 डिग्री सेंटीग्रेड पे हमारा, सॉरी 22 डिग्री पे क्या होगा, राइज होगा, और एच हमारा क्या होने वाला है, पॉजिटिव होने वाला है। अब अगर मैं मरकरी की बात करूं, देखिए ये तीन केसेस मैं आपको लिखवा रही हूँ जो आपको पता होना चाहिए एंगल क्या होंगे। फॉर एच जी मरकरी के लिए जो थीटा होता है वो होता है 132 डिग्री। अब ये 90 डिग्री से ज़्यादा का एंगल है, जब आप कॉस 132 की वैल्यू निकालोगे तो वो वैल्यू आपको नेगेटिव मिलेगी। इस इट मीन्स एच हमारा क्या होगा, आपको फॉल मिलने वाला है, निगेटिव एच की वैल्यू आपको मिलेगी। तो ये ओवरऑल कॉन्सेप्ट हो गया आपका हाइट ऑफ राइज और फॉल। चलिए इस पे कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं ताकि कॉन्सेप्ट में और क्लैरिटी आ जाए और एक अच्छा बेस डेवलप हो जाए। चलिए देखते हैं उसे। इसके साथ ही साथ हमारा मैकेनिकल का गेट का कोर्स पूरा लॉन्च हो चुका है। अगर आप एनरोल करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डिटेल मिल जाएगी। फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बोल रहा है a capillary tube of a uniform bore is dipped vertically in water which rises by 7 centimeter in the tube. Find the radius of capillary if the surface tension is 70 dynes per centimeter and G is equal to 9.8 meter per second square. Okay, देखिए ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है। क्या-क्या चीजें आपको दी हुई हैं, सबसे पहले आपको वो नोट करना है। राइज कितना हो रहा है, यानी एच की वैल्यू दे रहा है 7 सेंटीमीटर। ओके, उसके बाद बोल रहा है find the radius of the capillary, यानी हमें आर की वैल्यू फाइंड करनी है। आपको सरफेस टेंशन दे रहा है, यानी आपको दे रहा है एफ की वैल्यू। ओके, आपको कितनी वैल्यू दे रहा है, सिग्मा की वैल्यू दे रहा है, सॉरी सिग्मा होता है हमारा एफ बाई एल। ओके, 70 दिया हुआ है dynes per centimetre and G की वैल्यू आपको दी है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। बाकी कंडीशन उसने दे दी कि वर्टिकली इस तरीके से डिप करी गई है, आप हमें रेडियस बता दो कैसे निकालेंगे। इस पूरे क्वेश्चन में जो काम है वो सिर्फ इसका है। अगर जिसको डाइन पर सेंटीमीटर को चेंज करना आता होगा न्यूटन पर मीटर में, वो आसानी से ये क्वेश्चन कर लेगा। अगर यहाँ पर सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करें तो इसकी वैल्यू हमें क्या मिलेगी, 0.07 metre, ten to the power minus two metre हो जाएगा, तो मीटर में चेंज हो गया। डाइन क्या होता है, डाइन एक सीजीएस यूनिट है फोर्स की। वन डाइन वन डाइन हमारा ten to the power minus five newton के बराबर होता है। ये आपको याद कर लेना है ताकि अदर क्वेश्चंस में अगर डाइन एक यूनिट आती है तो आप उसे न्यूटन में चेंज कर सको। ओके, तो यहाँ से अगर आप सिग्मा की वैल्यू निकालोगे तो 70 into ten to the power minus five upon पर सेंटीमीटर है ना, इसीलिए एफ बाई एल मैंने लिखा है, पर सेंटीमीटर यानी ten to the power minus two, तो ये हो गया न्यूटन पर मीटर में। अब जरा इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे तो 70 into ten to the power three newton पर मीटर आपको मिल जाएगा। ये आपके पास आ गई एम के एस यूनिट में सिग्मा की वैल्यू। जी आपको दे रहा है कितना, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। आपको थीटा नहीं दिया है तो थीटा आप 0 डिग्री ले सकते हो। आपसे क्या पूछा है, आर की वैल्यू पूछी है, तो एच की वैल्यू आपने क्या पढ़ी है, 4 sigma cos theta upon rho into G into D. Diameter निकाल लीजिए, हाफ कर दीजिएगा तो रेडियस आपको ऑटोमेटिक मिल जाएगी। तो एच की वैल्यू दे रहा है 0.074, सिग्मा की वैल्यू है 70 into ten to the power minus three, cos zero आप रखोगे तो 1 मिलने वाला है। डेंसिटी, डेंसिटी क्या होगी, वाटर की बात कर रहा है तो वाटर की डेंसिटी हम लोग कितनी पढ़ते हैं, 1000। जी की वैल्यू बोल रहा है कि आप 9.8 ले लो और डी आपको फाइंड करना है। यहाँ से जब आप डी फाइंड करोगे तो आपको कितना मिलेगा, मैं एक बार कैलकुलेट करके आपको बता देती हूँ। Point zero seven into one thousand nine point eight, okay, four से इसको पूरा डिवाइड दे दीजिए इंटू, तो ये आपको मिल जाएगा 0.408 into ten to the power minus three metre. Okay, अब इसको आप एम एम में चेंज कर सकते हो, तो 0.408 ये एम एम में चेंज हो जाएगा, क्योंकि टेन टू द पावर थ्री का आप मल्टीप्लाई करा दोगे तो मीटर एम एम में हो जाएगा and ten to the power three minus three cancel हो जाएंगे, तो डी बाई टू आप कर दो तो 0.408 बाई टू हो जाएगा, तो 0.204 एम एम हमारा आ जाएगा फाइनल आंसर। ओके, तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। सेकंड क्वेश्चन देखिएगा, उसको देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बोल रहा है a liquid rises to a height of 9 centimetre in a glass capillary of radius 0.2 centimetre, what will be the height of the liquid column in a similar glass capillary of radius 0.03 centimetre. देखिए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को करने के लिए आपको एक लॉ पता होना चाहिए जिसे हम लोग बोलते हैं ज्यूरिन्स लॉ। ओके, ये ज्यूरिन्स लॉ क्या कहता है, for a particular, particular liquid and solid interface के लिए, okay, for a particular liquid solid interface के लिए h इंटू आर जो होता है वो कांस्टेंट होता है, यानी h इंटू आर का जो प्रोडक्ट होता है वो कांस्टेंट होता है, where h is the rise और fall and r is the radius of the capillary tube. अब क्वेश्चन को समझिएगा, क्वेश्चन में आपसे बोला है कि liquid rises to a height, पहले कंडीशन दे रहा है 9 सेंटीमीटर, जब रेडियस कितनी है 0.02 सेंटीमीटर।
ओके, अब बोल रहा है what will be the height, यानी हमें एच टू बताना है, एच टू कितना होगा in the same column, okay, of the liquid column in a similar glass capillary of a radius कितना दे रहा है 0.03 सेंटीमीटर। तो अगर आपको ज्यूरिन्स लॉ पता है तो ये क्वेश्चन आपके लिए आसान हो जाएगा, बिकॉज आपको एच वन आर वन दिया है, आर टू भी दिया है, एच टू की वैल्यू आपको बतानी है। तो यहाँ पे आप H one R one is equal to H two R two कर सकते हो from Jurin's law. Okay, Jurin's law के हेल्प से आप कर सकते हो। तो ये 9 सेंटीमीटर हो गया, 0.02 हो गया, एच टू आपको फाइंड करना है, 0.03 हो गया, पॉइंट से ये पॉइंट कैंसिल हो गया, ये हो गया थ्री थ्री ज़ा नाइन और ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ये कितना आ गया हमारा 6 सेंटीमीटर, हमारा ये आ गया फाइनल आंसर। तो आई होप आपको ये दोनों क्वेश्चन समझ आए होंगे। इसी तरीके से सिंपल सिंपल क्वेश्चंस आते हैं, बहुत बेसिक चैप्टर है ये। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे vapour pressure and capillary, sorry vapour pressure and cavitation, ये दो टॉपिक बचे हुए हैं प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड में। नेक्स्ट वीडियो में ये चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद मैं आपको गेट और ईएससी के कुछ क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगी। तो तब तक के लिए जितने भी वीडियोस मैंने आपको प्रोवाइड करे हैं कॉन्सेप्ट बेस्ड, सारे क्लियर कर लीजिए, अच्छे से पढ़ लीजिए, समझ लीजिए। जब आप गेट और ईएससी की वीडियो करोगे मेरे साथ मिलके, तब आपको पता चलेगा कि कॉन्सेप्ट पढ़ने के बाद क्वेश्चंस कितने आसान हो जाते हैं। वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम लगी हो तो प्लीज़ कमेंट करना मत भूलिएगा, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. इसके साथ ही साथ हमारा मैकेनिकल का गेट का कोर्स पूरा लॉन्च हो चुका है। अगर आप एनरोल करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डिटेल मिल जाएगी।